हेलो नमस्कार, मैं Rajender Jodhpuria आज के इस ERP के वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। ERP थेरेपी है OCD के लिए एक बेहतरीन थेरेपी है, Phobia के लिए एक बेहतरीन थेरेपी है। अब देखिए कि बात सीधी सीधी करते हैं कि मन में क्या होता है कि आप किसी भी ट्रिगर से वाकिफ़ होते हैं तो आपके मन में Anxiety उठती है। वो Anxiety का लेवल इतना हावी हो जाता है कि आपको उसको कम करने के लिए कुछ कुछ compulsion करना पड़ता है, कुछ रिचुअल करने पड़ते हैं। अब आज की इस वीडियो में ये देखना है कि जो Anxiety आपको हो रही है उस समय पर आपने उसको खारिज करने के लिए compulsion नहीं करना है, compulsion को काट देना है, जो रिचुअल नहीं करना है। अब देखिए कि आप रिचुअल नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो एक चार्ट से समझते हैं कि ये देखिए कि Anxiety का लेवल है, ये इधर Anxiety है सात लेवल तक और ये टाइम है। अब देखिए कि होता क्या है, जैसे ही ERP शुरू करवाता है कोई एक्सपर्ट तो क्या करता है ERP में कि जिस ट्रिगर से आपको Anxiety होती है उस ट्रिगर से आपका आमना सामना करवाया जाता है। जिनको गंदगी से प्रॉब्लम है उनको गंदगी से आमना सामना करवाया जाता है, गंदे जिनको दरवाजे लगते हैं उनको दरवाज़ा छुआ दिया जाता है। अब जे, जैसे ही वो दरवाज़ा छू रहे हैं या पकड़ के खड़े हुए हैं दरवाजे को तो क्या होगा, उनकी Anxiety बढ़ेगी। अब पहला एक्सपोजर दिया उनको कि उनकी Anxiety है वो जैसे ही टाइम शुरू हुआ कि आप एक से मान लेते हैं कि Anxiety एकदम से सात पर पहुंच गई। अब ये सात पर पहुंच गई, अब उसके बाद वो क्या करते हैं, रिचुअल करते हैं। रिचुअल करते हैं तो Anxiety लो हो जाती है। लेकिन अब उनको रिचुअल नहीं करना है, अब उनको वो पकड़ के खड़ा रहना है दरवाज़ा, तो Anxiety चलेगी, ऐसे ऐसे डाउनफॉल आएगी। अब देखिए कि रिचुअल करते ही Anxiety एकदम से लो हो जाती है, लेकिन आपने रिचुअल नहीं किया तो Anxiety धीरे धीरे कम हुई, दस पंद्रह बीस मिनट में अपने आप ख़त्म हो गई। अब दूसरा एक्सपोजर दिया जाता है, सेकंड टाइम में कितना हुआ कि Anxiety का ग्राफ कम बढ़ा, तीसरे राउंड में क्या हुआ, चौथे राउंड में क्या हुआ, पांचवें राउंड में नॉर्मल हो जाएंगे। तो ये ERP के राउंड है जो बार बार जिस ट्रिगर से, जिस ऑब्जेक्ट से आपको खतरा है, जिनको डॉग से खतरा है डॉग के पास रखा जाता है, जिनको गंदगी से खतरा लगता है गंदगी के पास, जिनको भगवान से खतरा है भगवान से, मतलब जो उनका ट्रिगर है, जो खतरे वाला पॉइंट है, उससे सीधा आमना सामना करवा दिया जाता है। तो धीरे धीरे चार पाँच या छः सात राउंड में, या अलग अलग जो जो इंसान की सीवियरिटी पे निर्भर करता है, जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम है उसको राउंड ज़्यादा लग सकते हैं, जिसको कम है एक दो राउंड में भी पीछा छूट सकता है। तो ये ERP वर्क करती है। ये छोटा सा ERP का मैंने आपको पार्ट बताया। इस तरह से उनकी जो एक समय ऐसा आता है कि दरवाजे को छू भी लेते हैं, OCD में दरवाजे को टच भी कर लेते हैं, फिर खाना भी खा लेते हैं, सारा काम भी कर लेते हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ERP काफ़ी अच्छी टेक्निक है। अगर ये किसी एक्सपर्ट काउंसलर थेरेपिस्ट के सानिध्य में की जाए तो इसके अद्भुत रिजल्ट मिलते हैं। अगर आप ERP के विषय में और अधिक जानना चाहते हैं या OCD के इलाज के लिए इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप online offline psycho Guru team से बात कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही।